तो दोस्तों आपके फ़ोन के अंदर ये Play Store तो ज़रूर होगा। अगर आप किसी ऐप को डाउनलोड करना चाहते हो या फिर किसी गेम को डाउनलोड करना चाहते हो तो आप Play Store से किसी भी गेम को या फिर ऐप को डाउनलोड करते हो। लेकिन आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को इसी Play Store की ऐसी तीन सीक्रेट ट्रिक के बारे में बताऊंगा जो ट्रिक किसी को भी नहीं पता है। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों ने बिल्कुल सही सुना। आज मैं आपको Play Store की ऐसी तीन खुफिया ट्रिक के बारे में बताने वाला हूं जिस ट्रिक को देखने के बाद आप भी काफ़ी चौंक जाओगे। तो दोस्तों अगर आप भी इस Play Store की सीक्रेट ट्रिक के बारे में जानना चाहते हो कि कौन सा ऐसा तीन सीक्रेट है या फिर कौन सा सेटिंग है, अगर आप जानना चाहते हो तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक पूरी ध्यान से देखिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए वीडियो देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल घंटे को जरूर दबा लीजिएगा। तो दोस्तों चलिए अब मैं आपको बता देता हूं कि इस Play Store के ऐसा कौन सा तीन सीक्रेट ट्रिक है जिसके बारे में आप सब लोगों को नहीं पता है। तो दोस्तों चलिए अब करते हैं वीडियो को स्टार्ट। इस Play Store की जो पहला ट्रिक आप सब लोगों को मैं बताने वाला हूँ ना, ये ट्रिक बहुत ज़्यादा काम की है और शायद ये ट्रिक के बारे में आप सब लोगों को नहीं पता है। जी हाँ दोस्तों, तो ट्रिक क्या है सुन लीजिए। दोस्तों यहाँ पर मैं Play Store को ओपन कर लेता हूँ। Play Store से आप अपने फ़ोन के अंदर ऐप डाउनलोड करते हो, गेम डाउनलोड करते हो, और अगर उस गेम को या फिर उस ऐप को अपडेट करना होता है तो यहाँ से आप अपडेट कर लेते हो उस ऐप को या फिर उस गेम को, है ना। लेकिन ये जो Play Store है ना, ये भी एक ऐप है। ये ऐप ऑटोमेटिक फ़ोन के माध्यम से डाला हुआ रहता है, आपको डाउनलोड नहीं करना पड़ता है, ये ऐप सभी फ़ोन के अंदर ऑटोमेटिक आ जाता है। लेकिन दोस्तों अगर आपको व्हाट्सएप अपडेट करना होता है, फेसबुक अपडेट करना होता है तो आप Play Store से अपडेट कर लेते हो, लेकिन इस ऐप को आप कभी अपडेट किए हो? नहीं किए हो, क्योंकि आपको पता ही नहीं होता है कि इस ऐप को या फिर इस Play Store ऐप को कैसे अपडेट किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, अभी मैं आपको दिखा देता हूं कि किस तरह से आप इस Play Store ऐप को अपडेट कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, तो Google Play Store को अपडेट करने के लिए आपको कहीं पे भी जाने की जरूरत नहीं है, यहीं से ही आप Google Play Store को अपडेट कर सकते हो। कैसे कर सकते हो देख लीजिए। दोस्तों इस Google Play Store को ओपन कर लीजिएगा आप अपने फ़ोन के अंदर। ओपन करने के बाद इस थ्री डॉट पर आप क्लिक कीजिएगा, ठीक है। इस थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको दिखाई देगा सेटिंग। इस सेटिंग के ऊपर आप एक बार क्लिक कर दीजिएगा। जैसे आप क्लिक करोगे आपके सामने कुछ ऐसा वाला इंटरफेस खुल के आ जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको दिखाई देगा Play Store वर्जन। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आपको सात बार क्लिक करना है, एक दो तीन चार पाँच छः सात। जी हाँ दोस्तों, जैसे आप सात बार क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पे एक नया ऑप्शन जुड़ गया है और यहाँ पे जैसा आप क्लिक करोगे ये ऐप ऑटोमेटिक अपडेट होने लगेगा। ये देख सकते हो दोस्तों, अपडेट वेब लिंक। जी हाँ दोस्तों, जैसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे ये ऐप ऑटोमेटिक अपडेट होने लग जाएगा। तो दोस्तों इसी तरह से आप अपने Play Store ऐप को अपडेट कर सकते हो। हालांकि ये भी एक ऐप ही है, है ना। यहाँ से आप गेम डाउनलोड करते हो, फेसबुक डाउनलोड करते हो, कुछ भी डाउनलोड करते हो तो इसके माध्यम से आप उस ऐप को या फिर उस फेसबुक ऐप को अपडेट कर लेते हो, लेकिन इसको आप कभी भी अपडेट नहीं कर सकते। लेकिन जो ट्रिक, जो तरीका मैं आपको बताया, इस तरीके के मदद से आप Play Store को अपडेट कर सकते हो। तो है ना बड़ी गजब की ट्रिक। तो दोस्तों ये तो हो गया पहला ट्रिक। अब दूसरा ट्रिक क्या है सुन लीजिए। दोस्तों दूसरा ट्रिक, फिर से आपको Play Store को ओपन कर लेना है। Play Store को ओपन करने के बाद फिर से आपको थ्री लाइन पर क्लिक करना है। थ्री लाइन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको फिर से दिखाई देगा सेटिंग। दोस्तों इस सेटिंग के ऊपर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। सेटिंग के ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा नोटिफिकेशन। जी हाँ दोस्तों, इसके ऊपर आपको एक बार क्लिक कर देना है। जैसा आप क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा वाला इंटरफेस खुल के आ जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो अपडेट्स। जी हाँ दोस्तों, इसका मतलब ये है कि जैसे आप इस ऑप्शन को ऑन कर दोगे ना तो आपके फ़ोन में जो भी ऐप डाउनलोड रहेगा ना, उस ऐप की जो अपडेट है जब भी आएगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, अगर इसको ऑन कर दोगे, अगर मान लीजिए फेसबुक की अपडेट आ गई है और आपको पता नहीं है कि फेसबुक की अपडेट आया है, लेकिन दोस्तों अगर इस ऑप्शन को आप ऑन करके रखते हो ना तो खुद ब खुद आपको बता देगा ये Play Store की हाँ अब फेसबुक की अपडेट आ गया, आप जल्दी से अपडेट कर लीजिए। तो दोस्तों इस सेटिंग को आप अपने फ़ोन के अंदर ऑन करके जरूर रखिएगा। तो दोस्तों ये तो हो गया दूसरा ट्रिक। अब तीसरा ट्रिक जो मैं आपको बताने वाला हूँ ना, बहुत ज़्यादा काम की है दोस्तों, और ये ट्रिक अगर आपको नहीं पता होगा तो शायद आप बहुत बड़ी मुसीबत में फंस सकते हो। जी हाँ दोस्तों, कौन सी मुसीबत, क्या मुसीबत, आगे किस वीडियो में बताऊंगा। तो दोस्तों तीसरा ट्रिक क्या है देख लीजिए। दोस्तों फिर से आपको Play Store को ओपन कर लेना है। Play Store को ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा वाला इंटरफेस खुल के आ जाएगा। दोस्तों ये ट्रिक आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा काम की है, प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और ख़ास करके ये ट्रिक तो आप जरूर देखिए। दोस्तों आपको थ्री लाइन पर क्लिक करना है। थ्री लाइन पर क्लिक करने के बाद आपको फिर से दिखाई देगा सेटिंग। दोस्तों सेटिंग पर आपको क्लिक कर देना है। सेटिंग के ऊपर जैसे ही क्लिक करोगे आपके सामने कुछ ऐसा वाला इंटरफेस खुल के आ जाएगा। फिर से आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको दिखाई देगा प्ले प्रोटेक्ट सर्टिफिकेशन। जी हाँ दोस्तों, मान लीजिए अगर आपको कोई नया मोबाइल खरीदना हो, ठीक है, और आप दुकान पर चले गए हो और उस दुकान पे जाके आप बता दिए कि आप मुझे ये कंपनी का फ़ोन दिखाओ, तो दोस्तों वो दुकान वाले क्या करते हैं कि आपको ओरिजिनल फ़ोन की जगह पे कोई डुप्लीकेट, कोई क्लोन फ़ोन दे देता है और आपको पता भी नहीं चलता है कि ये फ़ोन डुप्लीकेट है या फिर क्लोन है इसका। लेकिन दोस्तों अगर आप पहचान करना चाहते हो, जानना चाहते हो कि आपने जो फ़ोन लिया है वो ओरिजिनल है या फिर उसकी क्लोन है, अगर आप जानना चाहते हो तो आप Play Store को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको दिखाई देगा प्ले प्रोटेक्ट सर्टिफिकेशन। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके फ़ोन के अंदर ये लिखा हुआ आ रहा है तो फिर फ़ोन सही है, ठीक है, ओरिजिनल है। लेकिन इसके जगह पे अगर कोई चीज़ और लिखा हुआ आ रहा है तो फिर आप समझ जाना कि उस फ़ोन में कुछ गड़बड़ी है या फिर फ़ोन ओरिजिनल नहीं है, क्लोन है, ठीक है। तो इसी तरह से आप किसी भी फ़ोन की पहचान कर सकते हो कि वो ओरिजिनल है या फिर फेक फ़ोन है। तो दोस्तों है ना बड़ी गजब की तीन ट्रिक।
तो दोस्तों ये तीनों ट्रिक आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा काम की हो सकती है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद है कि छोटा सा वीडियो आपको पसंद आ गया होगा। तो वीडियो कर दीजिए लाइक, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल घंटे को जरूर दबा लीजिए।